Hello guys, this is Prashant Kumar and welcome back to PTS CAD Expert. So guys, this is our 14th lecture in Revit Architecture for Beginner series and आज हम बात करने वाले हैं about window. So Revit Architecture के अंदर हम कितने टाइप की window बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास library में अवेलेबल होती हैं, कैसे हम window को प्लेस कर सकते हैं, कैसे हम उनके टाइप्स को चेंज कर सकते हैं, कैसे इन डिटेल प्रॉपर्टी में जाके हम डिफरेंट ऑप्शंस को चेंज करके जो फॉर्म है window की उसको कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इन सभी एस्पेक्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे सिंगल window की, स्विंगिंग window की, फ्लैट जो हमारी राउंड window होती है उसके बारे में बात करेंगे, स्लाइडिंग window के बारे में बात करेंगे, बेंड window के बारे में बात करेंगे। इसी तरह से कॉर्नर, ट्रायंगुलर शेप में डिफरेंट डिफरेंट की जो स्टाइल में window अवेलेबल है हमारे पास कमर्शियल मार्केट में, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो वो स्टाइल हम कैसे अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अभी जैसे काफ़ी सारे कंसर्न डाउट्स लोगों ने मुझसे सवाल किए कि सर जैसे अभी लास्ट लेक्चर हमने डोर के ऊपर कवर किया था, तो उसमें पूछा कि हमें कमर्शियल डोर हमें कहाँ मिल सकते हैं, कमर्शियल विंडोज़ हमें कहाँ मिल सकती हैं, कैसे हम कमर्शियल ऑब्जेक्ट्स को अपने कमर्शियल कंपोनेंट्स को अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ कर सकते हैं और कहाँ से हमें वो परफेक्ट साइज़ के वो कंपोनेंट हमें मिल सकते हैं और कैसे हम अपने अकॉर्डिंग साइज़ को चेंज कर सकते हैं। तो बने रहिए इस video में आखिर तक आप मेरे साथ, और इस video में मैं सारे कंसर्न आपके सॉल्व करने वाला हूं और एक सरप्राइज भी एक video में है जो आपको मिड ऑफ द video में आपको रिवील करने वाला हूं, जिसमें ये सभी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस आपको मिलने वाले हैं। एंड दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। एज you can see 72% लोग हमारे वीडियोस देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है। So I requested you please subscribe our channel for future videos, और हम बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाले समय में भी बनाने वाले हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं window का ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है यहाँ पे। तो जैसे ही आप window पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हमें क्लिक किया और क्लिक करने के बाद बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे हमारे पास सीरीज ऑफ window आ चुकी हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो इसके अंदर साइज है 16 inch by 24 inch fixed window है। तो जैसे ही आप इसे प्लेस करेंगे कहीं पे भी, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इसकी सिल हाइट है जो कि 3 फीट है। हमने यहाँ पे window को सिंपली प्लेस किया और प्लेस करने के बाद अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्पेस है जो कि इनसाइड होना चाहिए वो आउटसाइड है। तो हम लेवल 1 को यहाँ से एक्टिवेट करते हैं और जो window हमने यहाँ पे प्लेस किया है ये आप देख सकते हैं, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे ऑप्शन आता है और इजीली आप इसे फ्लिप कर सकते हैं। ये देखिए, फ्लिप करने के बाद अभी हम चेक करेंगे, ये देखिए तो इस तरह से ये window हमारी यहाँ पे प्लेस हो चुकी है। अब गाइज क्योंकि ये फिक्स window है तो इसको सेलेक्ट करके हमें अगर इसके साइज में चेंज करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं material and finishes, construction and dimension. So under the dimension आप देख सकते हैं अगर हमें हाइट में चेंज करना है 5 फीट और अगर हमें यहाँ से विड्थ में चेंज करना है लाइक 4 फीट, और जैसे आप यहाँ से ओके करेंगे तो ये फिक्स window का जो साइज़ है वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा and it will look like this. तो इस तरह से ये window आप देख सकते हैं। इस window को सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट के जस्ट बॉटम में हमारे पास लेफ्ट और राइट मूव करने के ऑप्शन होते हैं। इससे आप इजीली इसे लेफ्ट और राइट अगर चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। फ्रॉम द कॉर्नर, जैसे कि अभी हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया तो हाइट में अगर चेंज करना है, फ्रॉम द कॉर्नर अगर window को शिफ्ट करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ से भी हम चेंज कर सकते हैं, लाइक 3 फीट करेंगे तो हमारी window जो है वो यहाँ से 1 फीट शिफ्ट हो जाएगी। यहाँ से अगर हम इसे शिफ्ट करेंगे तो इस तरह से डायरेक्ट window को अगर हम डायमेंशन सेलेक्ट करने के बाद भी एडिट करें तो आप इजीली उसे चेंज कर सकते हैं। डिटेल में जाएंगे तो यहाँ पे भी आप इसे सेलेक्ट करके डायरेक्ट भी ड्रैग कर सकते हैं और यहाँ से भी डायमेंशन आप चेंज करके इसे शिफ्ट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप जैसे ही window को सेलेक्ट करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास आइडेंटिफाई डाटा करके ऑप्शन है, जिसके थ्रू आप इजीली इस window को कोई भी आइडेंटिटी दे सकते हैं। यहाँ से आप कोई भी इमेज अपलोड कर सकते हैं, जैसे इस window की कोई रेंडर्ड इमेज है वो आपने एज एन आइडेंटिटी यहाँ पे रखा, कोई भी कमेंट इस window के बारे में, मैन्युफैक्चरर के बारे में या इसके साइज के बारे में या कॉस्ट के बारे में कोई भी आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं उसके आइडेंटिटी के लिए। एंड यहाँ पे आप मार्क डाल सकते हैं, जैसे window का कोड हो गया, लाइक यहाँ से हम डाल देते हैं एम डी फोर्टी फाइव, ये हमने कोई भी कोड रखा window के लिए तो ये कोड यहाँ पे इसकी आइडेंटिटी बन जाएगा। इस तरीके से आप काम कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ से अगर आप लेवल की बात करें तो अभी आप देख सकते हैं ये window हमने लेवल 1 पे लगाई है। अगर हम लेवल 2 करेंगे तो आप देख सकते हैं कांट कट इंस्टेंस, तो यहाँ पे, यहाँ पे जो हमारे पास वॉल है अब ये इंस्टेंस को यहाँ से कट नहीं कर रहा है। तो अगर इस तरह से आपको शिफ्ट करना है तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन होता है जिसके थ्रू आप इजीली इसे चेंज कर सकते हैं, पिक न्यू होस्ट। तो जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ से पिक न्यू होस्ट करके आप इजीली window को शिफ्ट भी कर सकते हैं, एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पे भी कर सकते हैं और एक वॉल से दूसरी वॉल पे भी कर सकते हैं। लाइक इसको सेलेक्ट किया पिक न्यू होस्ट, और अगर इस window पे सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं ये दूसरी window पे आ गया है। तो इस तरह से आप यहाँ से इजीली इसे चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे ही हम यहाँ से window को सेलेक्ट करते हैं, एडिट टाइप में जाते हैं, अब Revit के अंदर हमारे पास काफ़ी सारे एग्जिस्टिंग स्टाइल हैं window के, तो यहाँ से हम लोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आप window को सेलेक्ट करके लोड करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे library के अंदर। तो हमें जाना है window, आप W प्रेस कर सकते हैं किसी भी फोल्डर को सेलेक्ट करके, तो यहाँ पे देख सकते हैं window है।
तो गाइज ये हमारे एग्जिस्टिंग स्टाइल हैं। इन एग्जिस्टिंग स्टाइल को आप यूज़ कर सकते हैं। लाइक अगर हमें यहाँ से स्लाइडिंग विद ट्रिम, मतलब डबल पैनल में लेना है और स्लाइडिंग window लेनी है, तो हम यहाँ से इसे चूज़ कर सकते हैं। यहाँ से हमें कॉम्बिनेशन आरटीपी विद ट्रिम लेना है राउंड फॉर्म में, तो हम ये भी ले सकते हैं। डबल हंग लेना है ले सकते हैं, इलिप्टिकल लेना है ले सकते हैं। तो यहाँ से हम ले लेते हैं sliding with trim and then इसी एग्जिस्टिंग स्टाइल को हम यहाँ से चेंज करने वाले हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से चेंज हो गया है। और इसके साइज़ में अगर हमें चेंज करना है तो यहाँ से हमारे पास हाइट है, हम इसे कर देते हैं फाइव फीट और यहाँ से हमारे पास विड्थ है, इसे हम कर देते हैं यहाँ से three point five feet and then यहाँ से करते हैं ओके। तो ये आप देखेंगे इस तरह से, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी window जो है वो ईजिली यहाँ पे प्लेस हो चुकी है। अब यहाँ पे एक चीज़ आती है, जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं मिड ऑफ द video आपको जो सरप्राइज़ है वो रिवील करने वाला हूँ। जो कंसर्न मुझे काफ़ी सारे मिले थे, जो डाउट्स मिले थे, कमेंट्स मिले थे, विच इज़ अबाउट कि अगर हमें कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए जो modern style of window है वो अगर हमें चाहिए तो हम कहाँ से उसे इंसर्ट करा सकते हैं, कैसे अपने प्रोजेक्ट में उसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व करने वाला हूं। इसके लिए मैं आपको रेफर करूंगा एक वेबसाइट के लिए। इस वेबसाइट का नाम है Market.bimsmith.com। तो सिंपली आपको इस वेबसाइट पे आना है और जब आप इस वेबसाइट पे आएंगे तो जैसे आप इस वेबसाइट पे आएंगे Market.bimsmith.com, तो इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप Revit के, ऑटोकैड के, स्केचअप के, आईएफसी के, थ्री डी एस मैक्स के, बेंटले के काफ़ी सारे फॉर्मेट में आप यहाँ से मॉडल्स को डाउनलोड कर सकते हैं। और सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ से साइन अप करना है और साइन अप करने के बाद जब एक बार आप इस वेबसाइट में लॉगिन हो जाएंगे तो ये कुछ आपको इस तरह से अपीयर होगी। आपका अकाउंट यहाँ पे विजिबल होगा और यहाँ से आपको कोई भी कीवर्ड आप सर्च कर सकते हैं। अब बिकॉज हमारी रिक्वायरमेंट जो है वो window है तो हमने window को यहाँ से सिंपली सर्च किया और सर्च करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कितने टाइप की अल्ट्रा सीरीज फोल्डिंग window वीपसल, इस स्टाइल में आपको window चाहिए, window स्लाइडर ट्रिपल इस फॉर्मेट में आपको window चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड टाइप के यहाँ पे स्टाइल मिलेंगे। और सबसे इंटरेस्टिंग बात इस वेबसाइट की ये है, इन कंपोनेंट्स की ये है कि ये सभी पैरामेट्रिक कंपोनेंट्स हैं, मतलब कि इनका साइज आप अपने हिसाब से, यूजर मैनुअल आपको मिलेगा, आप अपने अकॉर्डिंग ईजिली अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनके साइज को चेंज कर सकते हैं, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. कि बहुत बार ऐसा होता है कि आपको स्टाइल तो मिल जाता है window का, लेकिन जब आप साइज बदलना चाहते हैं तो फिर आपको एडिट टाइप में जाके उसके साइज को चेंज करना पड़ता है, पैरामेट्रिक उसके होते नहीं है। लेकिन इस वेबसाइट के बारे में सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ यही है कि जितने भी कंपोनेंट आपको मिलेंगे, लाइक corner window आप लेंगे या किसी भी तरह की वुडन में या किसी भी मटेरियल में, स्टील के अंदर, ग्लास के अंदर कोई भी window आप ले रहे हैं, किसी भी स्टाइल में ले रहे हैं, सबके प्रॉपर पैरामेट्रिक डायमेंशंस होंगी और ईजिली आप उनको चेंज कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। देखिए आपको अगर राउंड चाहिए तो आप राउंड window भी ले सकते हैं, इस स्टाइल में लेना है, इस स्टाइल में लेना है, तो आप देख सकते हैं कितने स्टाइल यहाँ पे अवेलेबल हैं, ये आप देख सकते हैं। तो जो भी स्टाइल आपको यहाँ पे पसंद आता है, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट को मैच करता है, वो सभी स्टाइल आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे और आप उनको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितने बिल्कुल जैसे हम कमर्शियली यूज़ करते हैं वो सारे स्टाइल यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसके साथ में मैं स्पेशली आपको एक चीज़ पे यहाँ पे बताना चाहूँगा। यहाँ पे कॉल्बे window एंड डोर, कॉल्बे करके यहाँ पे स्टाइल आपको मिलेंगे, काफ़ी सारे हैं कॉल्बे विंडोज एंड डोर। जब इस वाले प्रॉपर स्टाइल में आप जाएंगे, मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये चीज़। डाउनलोड कैसे करना है, सिंपली यहाँ पे अगर ऑटोकैड का आइकन आता, स्केचअप का आइकन आता, तो Revit वाले आइकन पे क्लिक करना है और सीधा आपको डाउनलोड बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप नीचे नोटिस करेंगे ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं, ये देखिए, तो ये यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीका है गाइज, आप सिंपली उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है जो मैं आपको बताने वाला था वो था ये कैटलॉग। तो अगर आप, आप, अगर आप एक लर्नर हैं, अगर आप एक प्रोफेशनल हैं और लगातार आप चीज़ें सीखना चाहते हैं, तो मैं आपको प्रीफर करूंगा इन कैटलॉग्स को आप डाउनलोड कर लीजिए। और जैसे आप इन कैटलॉग को डाउनलोड कर लेंगे तो आप नोटिस करेंगे यहाँ पे टेबल ऑफ कंटेंट दिया हुआ है, कैसे आप इन विंडोज़ को modern architecture में यूज़ कर सकते हैं, कितने स्टाइल के, कितने स्टाइल में विंडोज़ अवेलेबल है, like casement and awning window को कैसे यूज़ करना है, डायरेक्ट सेट को, कॉर्नर डायरेक्ट सेट को, ज्योमेट्रिक डायरेक्ट सेट को, स्विनिंग और इसी तरह के अलग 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 डोर और विंडोज़ के बारे में यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग मॉडल्स आपको मिलेंगे। ये आप देख सकते हैं पूरी तरह से जो modern स्टाइल है वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। काफ़ी टेक्निकल एस्पेक्ट्स और उनकी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई हैं इन पीडीएफ के अंदर। आपको हैंडल के स्टाइल और भी बहुत कुछ यहाँ पे इंटरेस्टिंग है, तो मैं आपको प्रीफर करूंगा कि इनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी आप कॉल्बे डोर एंड window पर जाके विजिट करें, देखें, समझें, पढ़ें, सीखें, बिकॉज जितना सीखेंगे उतना ही आपके प्रोफेशनल वर्क में फिनिशिंग आएगी। इन टॉपिक्स को आप अंडर एस्टिमेट ना करें, डोर, window, वॉल्स, इन छोटे छोटे टॉपिक्स को आप अंडर एस्टिमेट ना करें। इन्हीं के अंदर इनोवेशन करके आप अपने model को, modern architecture को, कंटेम्प्रेरी डिज़ाइंस को एक बहुत हाई लेवल पे आप ले जा सकते हैं। तो मैं आपको प्रीफर करूंगा कि आप इन डिटेल चीज़ों को ज़रूर स्टडी करें। सो वापस से हमारे model पे चलते हैं। तो यहाँ से आप सिंपली डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करने के बाद अब मैंने काफ़ी सारे मॉडल्स इसमें डाउनलोड किए हैं, उनको कैसे अप्लाई करना है वो मैं अब आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए एक मैं सबसे पहले आपको एक corner window दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आपको window पे जाना है, यहाँ पे एडिट टाइप में जाना है, लोड करना है और लोड करने के बाद अभी ये हमारा एग्जिस्टिंग स्टाइल है। मैं जाता हूँ यहाँ से डाउनलोड्स में, ये वाली हमारी window है, तो सेलेक्ट करके आप ओपन करेंगे सिंपली।
और ओपन करने के बाद ओके करेंगे और जहाँ पे भी आपको प्लेस करना है तो लेवल को एक्टिवेट करिए और यहाँ से आप इसे प्लेस कर सकते हैं। लाइक हमें यहाँ पे रखना है तो ये हमने प्लेस किया, थ्री में गए और ये देखिए तो ये ईजिली corner window हम यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। तो ये तो हो गया corner window, ये भी आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा मैं कुछ स्टाइल आपको और दिखाना चाहूँगा। लाइक ये आप देखिए, इस तरह से अगर आपको सर्कुलर window चाहिए तो यहाँ से आप सर्कुलर फॉर्म के अंदर भी window अप्लाई कर सकते हैं और काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग डिज़ाइंस आपको वहाँ पे मिलेंगे। अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो लाइक ये हमने यहाँ पे प्लेस किया तो विद ये देखिए आप इस तरह का स्टाइल है। अगर इसमें आपको एडिट करना है, लाइक इसे फ्लिप कर देते हैं हम इनसाइड, नाउ सी, ये देखिए तो ये डिज़ाइन आपका इस तरह से आ गया है यहाँ पे, ये देखिए इस तरह से। इसके अलावा कुछ और भी इंटरेस्टिंग स्टाइल मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ से हम जाएंगे अगेन window और इनके पैरामीटर में कैसे चेंज करना है वो भी मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा। अब यहाँ पे हमारे पास है window डबल हंग और यहाँ पे ये देखिए ये इनके पैरामीटर्स हैं। ये आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हाइट को, विड्थ को और यहाँ पे फ्लैंकर विड्थ को ये आप चेंज कर सकते हैं। तो उसी तरह से हमारा model जो है उसके पैरामीटर, पैरामीटर्स जो हैं वो इंपोर्ट होंगे सॉफ्टवेयर के अंदर। मटेरियल्स को भी आप इवन चेंज करना चाहें तो मटेरियल एंड फिनिशिंग में जाके यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है, सभी स्टेप जैसे डोर में हमने किया था बिल्कुल वैसे ही है। So it will quite similar to door. तो अब क्योंकि ये हैवी model है तो ये काफ़ी टाइम लेगा, थोड़ा सा नॉर्मल model के कंपैरिजन में ज़्यादा समय लेगा। ये आप देख सकते हैं। इसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था कि जो साइज़ है वो साइज़ आपको यहाँ मिलता है और आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे चेंज कर सकते हैं। सो गाइस ये देखिए यहाँ पे ये हो गया है कंप्लीट। अब इसे प्लेस करते हैं। तो ये जो स्टाइल है ये थोड़ा डिफरेंट स्टाइल था, तो ये देखिए ये भी हमने बिम स्मिथ से ही डाउनलोड किया है, Market.bimsmith.com। तो ये काफ़ी आप अपने model को काफ़ी लुक्रेटिव बना सकते हैं with the help of those components. तो मैं इसलिए आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि आप जितना हो सके आप ऑनलाइन चीज़ों का, ऑनलाइन टूल्स का बेनिफिट लें, तो आप कंपटीशन को काफ़ी हद तक बीट कर पाएंगे। अगर आप ट्रेडिशनल चीज़ों के ऊपर काम ही करते रहेंगे तो आप modern architecture को कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे। तो कोशिश करें जितना हो सके उतना मॉडर्न टूल्स का, वेबसाइट का, जहाँ पे आपको चीज़ों का एडवांटेज मिले। जैसा अब इसकी हाइट हमें बढ़ानी है तो सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से आपको हाइट का ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखिए हाइट ऑप्शन है, यहाँ पे हम सिक्स फीट कर लेते हैं हाइट को। नाउ सी, तो जैसे आप ओके करेंगे ये देखिए ये देखिए, तो ईजिली आप चेंज कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। इसी तरह से मैं एक लास्ट स्टाइल आपको और दिखाना चाहूँगा। तो हमने यहाँ से window किया, लोड किया अगेन, और यहाँ से हम रख लेते हैं इस तरह से। अगर हमें ओपनिंग में या डोर के साथ रखना है तो भी आप इस तरह से कर सकते हैं, या फिर यहाँ से window बे कॉबल अल्ट्रा ये हम ले लेते हैं, पूरा लाइक कैबिनेट जैसा window है ये। तो इस स्टाइल में भी अगर हम कमर्शियल बिल्डिंग्स बना रहे हैं तो यूज़ कर सकते हैं, बट ये यूरोपियन कंट्रीज़ में इस तरह के डिज़ाइन ज़्यादा यूज़ होते हैं in comparison to India. India में फ्लैट विंडोज़ को लोग ज़्यादा प्रीफर करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अगर हमें इसे लगाना है स्टाइल को तो यहाँ पे जैसे प्लेस करेंगे ये आप देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह से। सो गाइस, इस तरह की चीज़ें अगर आप मैनुअली बनाएंगे, अगर आप फैमिली की हेल्प से बनाएंगे, तो आप अगर Revit में काम करते हैं तो आप जानते हैं इन चीज़ों को बनाने में हमें बहुत ज़्यादा समय लगता है। आप मान लीजिए इसी तरह के इनिशियल डिज़ाइन को बनाने में भी आपको लगभग one one and half hour कम से कम चाहिए इसको डिज़ाइन करने के लिए, तब आप इसको एक अच्छी shape, material and family tools का यूज़ करके आप इसे बना सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर आप टाइम सेव करना चाहते हैं, देखिए अल्टीमेटली हमारा पर्पस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने का यही होता है कि हम कम समय में लुक्रेटिव, अट्रैक्टिव और एडवांस चीज़ें, modern architecture हम बना सकें। सो गाइज, इस तरह से आप ऑनलाइन मॉडल्स को डाउनलोड करके, टूल्स को डाउनलोड करके मॉडर्न एंड कंटेम्प्रेरी डिज़ाइंस के अंदर window को फ्री ऑफ कॉस्ट अपने model में प्लेस कर सकते हैं। ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा ये आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ताकि हम फ्यूचर में इसी तरह के इंटरेस्टिंग चीज़ें और भी एक्सपेरिमेंट करें और आपके लिए लेके आ सकें। फाइनली मैं एक चीज़ इसमें और बताना चाहूँगा आपको, अगर जैसे कोई भी स्टाइल हम यहाँ पे प्रीफर कर लेते हैं, लाइक ये वाला स्टाइल हमने ले लिया और इसमें हमें ओपन करके या कोई भी एडिट अगर हमें करना है, देखिए अगर हमें मटेरियल से और साइज से और आइडेंटिटी से रिलेटेड कोई भी काम करना है तो आइडेंटिटी डाटा में जाएंगे, डिस्क्राइब कर सकते हैं, कॉस्ट बता सकते हैं, model के बारे में की नोट डिटेल्स दे सकते हैं, तो वो तो सारा यहाँ हो जाएगा, डिटेल से रिलेटेड, मटेरियल से रिलेटेड और डायमेंशन से रिलेटेड। लेकिन अगर हमें एग्जिस्टिंग शेप के अंदर ही चेंज करना है, उसकी प्रॉपर्टी के अंदर जो ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, अगर उसमें हमें चेंज करना है तो यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख सकते हैं विच इज एडिट फैमिली। तो जैसे हमने डोर में किया था बिल्कुल वैसे ही आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा एडिट फैमिली पे, एंड then यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ से आप इसे रियलिस्टिक कर लीजिएगा। ये देखिए ये सेपरेट window आपके पास ओपन हो जाएगी। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि Revit तीन यहाँ पे डिफरेंट एप्लीकेशन में काम करता है, फाइल फॉर्मेट में काम करता है, RVT जो कि हमारी प्रोजेक्ट फाइल होती है, और ये है RFA जो कि फैमिली फाइल है। तो अब ये फैमिली फाइल हमारी ओपन हो चुकी है। तो जो भी आप एडिट करना चाहें, लाइक जैसे स्लाइडिंग है और हमें इसे स्लाइड करके दिखाना है तो आप इजीली उसे चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, व्यू में जाना है, फ्लोर प्लान में जाना है और फ्लोर लाइन को हम एक्टिवेट कर लेंगे और यहाँ से हमें ग्लास प्लस ये window और यहाँ पे इसे, इन तीनों को सेलेक्ट करके यहाँ पे इन तीनों को सेलेक्ट करेंगे और इसको हमें मूव कराना होगा। तो कैसे मूव करा सकते हैं, तो सिंपली आपको मूव टूल का यूज़ लेना है और यहाँ से आप इसे ओपन करके दिखा सकते हैं। तो लाइक हमने ओपन किया, कंस्ट्रेंट्स को रिमूव किया, कैसा दिख रहा है थ्री डी में चेक कर सकते हैं एक बार। ये देखिए, तो यहाँ से ओपन हो गया है इस तरीके से, ये आप देख सकते हैं। सो, अगर इसे भी ओपन करना है, चेंज करना है, शिफ्ट करना है तो आप इसे शिफ्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें अगर इतना ही ओपन करना है तो अगर इसे आप सेपरेट बार बार यूज़ करना चाहें इस ओपनिंग को तो इसे आप सेव कर सकते हैं। अदरवाइज इस प्रोजेक्ट के लिए सिर्फ एक ही जगह करना है तो डायरेक्टली आप इसे यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। तो जैसे अपलोड करके ओवरराइट करेंगे तो आप देख पाएंगे ये ओपन हो जाएगी यहाँ पे window. ये देखिए, तो ये यहाँ पे ओपन हो चुकी है इस तरह से, ये देखिए, ठीक है। तो इसमें चेंजेस आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इवन जो फॉर्म है window की, उस फॉर्म को भी आप चेंज कर सकते हैं, उसके स्टाइल को भी आप एडिट कर सकते हैं। वो फ्यूचर में जब हम फैमिलीज के बारे में डिस्कस करेंगे तब मैं उनके बारे में आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। सो गाइज, window के बारे में ये वीडियो आपको कैसा लगा अपना फीडबैक कमेंट में हमें ज़रूर दें, ताकि इसी तरह के एक्सपेरिमेंट हम आगे आने वाले वीडियोज़ में भी करते रहें। सो गाइज, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसी तरह के और भी आप इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देख सकते हैं। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so it's my humble request, please channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में जो हम और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेकर के आएँ वो नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। So thank you so much for watching this video, bye bye and take care.